सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। सबसे पहले तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अधिक से अधिक लोगों को इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। कमेंट में हर हर महादेव लिख दीजिए। कल की कथा में गुरुजी ने दो पत्र बते, दो पत्र पढ़े, साथ ही साथ में दो नए उपाय भी बताए हैं। तो सबसे आप, सबसे पहले आपको पहला उपाय बताते हैं। जो पहला उपाय बताया है वो बताया है गुरुजी ने शमी पत्र का। धन की आपको कैसी भी कमी हो रही हो, धन की कैसी भी कमी चल रही हो, तो एक शमी पत्र दशहरे वाले दिन, ये एक शमी पत्र दशहरे वाले दिन भगवान शंकर को समर्पित कर दीजिए। धन की कैसी भी कमी चल रही होगी वह पूर्णतः समाप्त हो जाएगी। अगला उपाय अगला उपाय बताने से पहले आपको पत्रों की जानकारी देते हैं। तो सबसे पहला जो पत्र पढ़ा गुरुजी ने, उसमें महिला ने बताया कि कई वर्ष हो गए थे और उनको संतान की प्राप्ति नहीं हुई थी। बहुत वर्ष बीत गए, सारे डॉक्टरों को दिखा लिया, पर फिर भी उनको संतान की प्राप्ति नहीं हो पाई। सारे इलाज करा लिए। फिर जब वो ऑटो में बैठी हुई थी तो किसी महिला ने उनको कहा कि तुम एक बार पशुपतिनाथ का व्रत क्यों नहीं करती। पशुपतिनाथ के व्रत व्रत की जानकारी गुरुजी ने कल भी दी थी कि पांच सोमवार का ये व्रत होता है। किसी भी सोमवार से आप इस व्रत को प्रारंभ कर सकते हैं। साथ ही साथ में जब पहले दिन आप मंदिर जाएं तो जो जो वस्तुएं आपको मिल जाए वो सारी वस्तुएं ले जाकर भगवान शंकर की पूजन अर्चना कीजिए। शाम के समय आपको वही थाली लेके जानी है जो सुबह आप थाली लेकर गए थे। साथ में थोड़ा सा प्रसाद बना के लेके जाना है। प्रसाद उतना ही बनाना है जितना कि आप अपने साथ उतना ही बनाना है जितना आप मंदिर लेके जा सके। और साथ में छः दीपक लेके जाने हैं अपनी थाली में रखकर। शाम को आपको कुछ भी नहीं रखना, केवल और केवल भगवान शंकर के शिवलिंग पे थोड़ा सा जल का छींटा मारना है। जब आप शिव मंदिर जाएं उसके बाद सबसे पहले छींटा मारकर भगवान की पूजन अर्चना करके जो प्रसाद लेकर आए हैं वो प्रसाद शिव जी के सम्मुख में रख दें। उसका आपको भोग नहीं लगाना है भगवान को। शिव जी के सम्मुख में रख दीजिए और उसके तीन हिस्से कर दीजिए प्रसाद के। जिस जो प्लेट आप लेके गए उसी प्लेट में तीन हिस्से कर दीजिए। उसके बाद में जो छः दीपक आप लेके गए हैं वो छः के छः दीपक थाली से उतार दीजिए। थाली से उतारने के बाद में एक एक दीप प्रज्वलित कीजिए भगवान शंकर का नाम लेते हुए, कामना करते हुए, नाम लेते हुए आपकी मनोकामना बोलते हुए एक एक दीप प्रज्वलित कीजिए। छठे नंबर के दीप को प्रज्वलित नहीं करना, जलाना नहीं है। अब ये जो तीन हिस्से हैं प्रसाद के, इन तीन हिस्सों में से आपको दो हिस्से शिव मंदिर में छोड़ देने और एक हिस्सा अपने साथ थाली में रख लेना है। और जो छह दीप, छठवें नंबर का दीप है, उस दीप को आपके साथ में वापस थाली में रख लेना है। अब जब घर में आप प्रवेश करेंगे तो घर की तरफ मुख कर कर, यानी घर की तरफ आपका मुंह होना चाहिए। घर के बाहर सीधे हाथ पर ही आपको इस छठे दीप को प्रज्वलित करना है आपकी मनोकामना करते हुए। फिर घर में प्रवेश कर जाइए। रात्रि को जब खाना खाने बैठे तो खाना खाने से पहले उस प्रसाद को खा लीजिए जो आप मंदिर से लेकर आए हैं। ये प्रसाद किसी को भी नहीं देना है और उसके बाद में खाना खा लीजिए। खाना वही खाना है जो आपके घर पर बना हो। इस प्रकार दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा व्रत करना है। पांचों व्रत एक ही मंदिर के अंदर करने हैं। यदि किसी कारणवश किसी कारणवश व्रत एक व्रत ना हो पाए तो आप उस दिन केवल और केवल व्रत रखें, मंदिर ना जाए। यदि मंदिर ना जा पाते हैं तो कोई बात नहीं, यदि दो सोमवार निकल भी जाए तो भी कोई बात नहीं, लेकिन जिस शिव मंदिर में पहला व्रत करा है उसी शिव मंदिर में आपको पाँच के पाँच व्रत पूर्ण करने हैं। इस प्रकार आपको पाँच व्रत करने हैं। पांचवें व्रत में एक सौ आठ कोई सी भी वस्तुएँ समर्पित कर दीजिए। साथ ही साथ में एक श्रीफल जिसके ऊपर थोड़ी सी दक्षिणा रख के सात बार मूली का धागा लपेट कर भगवान शंकर के शिवलिंग को उस श्रीफल को स्पर्श कराकर वहीं शिव जी के सम्मुख में रख दीजिए। इस प्रकार ये व्रत का उद्यापन हो जाता है। ये व्रत किया पर वो व्रत सफल नहीं हो पाया, पशुपति व्रत असफल हो गया। उनको लगा शायद कोई गलती हो गई होगी मुझसे। उन्होंने फिर से वो पशुपतिनाथ का व्रत किया। पशुपतिनाथ का व्रत करने के बाद में इस बार उनकी झोली भरी और उनका गर्भ ठहर गया। साथ ही साथ में उन्होंने सफ़ेद आंकड़े की जड़ का उपाय भी किया, जो भगवान शंकर के शिवलिंग पे से 21 बार घुमाकर तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेकर उस जड़ को शिव जी के सम्मुख में लाल कपड़े में लाल धागे में बाँध लेना है। माता बहन को और बाबा को प्रणाम कर देना है। उसके बाद में एक पीपल का पत्ता अवधूतेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करते जाइए प्रतिदिन, और उस पीपल के पत्ते को दूध में उबालकर, गाय के दूध में उबालकर पति और पत्नी रात्रि को सोने से पहले पीकर सो जाइए। इस प्रकार आपको ये उपाय करना है। उन्होंने उपाय किया, उनकी झोली भरी। जब आठवां महीना था तो डॉक्टर ने कहा बच्चा थोड़ा कमज़ोर है, बच्चा थोड़ा कमज़ोर है। फिर भी उन्होंने बाबा का साथ नहीं छोड़ा। जब बच्चा पैदा हुआ प्रतिदिन एक कलश जल चढ़ाती रही बाबा पे। बच्चा पैदा हुआ तो बच्चा पूर्ण स्वस्थ था। अगला जो अगला जो पत्र पढ़ा गुरुजी ने, महिला ने बताया कि 2014 में उनकी शादी हुई थी। सारे डॉक्टरों को दिखा लिया, आईवीएफ भी करा लिया, टेस्ट ट्यूब बेबी भी करा दिया, सब कुछ करा दिया, फिर भी उनकी गोद नहीं भरी, झोली नहीं भरी। हर जगह से झोली भरवा ली, गोद भरवा ली, फिर भी उनकी झोली नहीं भरी, उनको संतान की प्राप्ति नहीं हो पाई। इसके बाद उनके घर के किसी सदस्य ने कहा कि तुम पशुपतिनाथ जी का व्रत करो, साथ में सफ़ेद आंकड़े की जड़ का उपाय भी करो। तो सफ़ेद आंकड़े की जड़ का उन्होंने उपाय किया, पशुपतिनाथ जी का व्रत किया। वो व्रत उनका गर्भ ठहरा, पर उसके बाद भी उनको संतान की प्राप्ति नहीं हो पाई किसी कारणवश। फिर वो सीहोर गई, सीहोर से कंकड़ शंकर लेकर आई, रुद्राक्ष लेकर आई और उसके बाद में फिर से बाबा पे विश्वास करके उन्होंने पशुपतिनाथ का व्रत किया और पशुपतिनाथ का व्रत करने के बाद में सफ़ेद आंकड़े की जड़ को भी बांधा। जब सफ़ेद आंकड़े की जड़ पशुपतिनाथ का व्रत किया तो उनको लगा कि उनका गर्भ ठहर गया है। डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने कहा ये गर्भ नहीं ठहरा है, ये तो कोई गांठ या गिठान है, ये गर्भ नहीं है। पर उनको विश्वास हो गया था कि उनका गर्भ ठहर गया है। डॉक्टर को लगातार दिखाते रहे, डॉक्टर लगातार मना करता रहा कि ये गर्भ नहीं, कोई गांठ है, इसको आप निकलवा दीजिए, ये कोई बच्चा बच्चा नहीं है, आप इसको जल्दी से जल्द निकलवा दीजिए, आपको ही इसमें फ़ायदा होगा। जितने टाइम तक आप इसको अपने पास में रखेंगे अंदर, उतना ही आपको ये नुकसान पहुंचाता जाएगा। बहुत ज़्यादा दुखी हो गई, बहुत ज़्यादा परेशान हो गई, पर फिर भी बाबा का साथ नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा कि ये मेरा बच्चा ही है, कोई गिठान विठान नहीं है। साथ में पत्र में उन्होंने एक उपाय बताया कि एक शमी पत्र, गुरुजी ने कथा में बताया था कि एक शमी पत्र शंकर भगवान पे चढ़ाकर उसको अपने पास रखें, जितने समय आप अपने पास रख सकते हैं। तो उन्होंने एक शमी पत्र भगवान शंकर को समीपत समर्पित करा और समर्पित करने के बाद में उसको अपने पास में रखा। आठ महीने गुजर गए। नौवें महीने में डॉक्टर ने कहा कि हाँ, ये आपका बच्चा ही है, आपको गर्भ ही है, ये कोई गिठान विठान नहीं है। उसके बाद में नौ महीने में उनकी अच्छे से डिलीवरी हुई और उनको संतान की प्राप्ति हुई। तो इस प्रकार विश्वास रखें, आपको भी संतान की प्राप्ति होगी, आपको भी, आपका भी गर्भ ठहरेगा, आपको भी पुत्र प्राप्ति होगी। वे अपने पुत्र को गुरुजी के पास में लेके आई थी। गुरुजी ने उस पुत्र को व्यासपीठ की डोक लगवाई। तो बोलिए हर हर महादेव। अगला उपाय, अगला उपाय गुरुजी ने जो बताया है वो बताया है एक शमी पत्र और एक बेलपत्र वाला, एक शमी पत्र और एक बेलपत्र वाला उपाय बताया है। ये उपाय आपको कार्तिक महीने में करना है। धन की कैसी भी कमी हो उसमें आप इस उपाय को कीजिए, धन की जितनी भी कमी चल रही हो वो आपकी कमी समाप्त हो जाएगी। वैसे ही उपाय आपको करना कब कब है, गुरुजी ने तो कहा है जो कार्तिक महीने के सोमवार पड़े उसमें चार सोमवार आए या पाँच सोमवार, सारे सोमवारों को कई कीजिए। जो दो प्रदोष है उन दो प्रदोष को भी आप कीजिए, जो शिवरात्रि आए जो शिवरात्रि को भी आप ये उपाय कीजिए। वैसे तो गुरुजी ने सारे दिन बताए हैं, पर मैं आपको बोल देता हूँ कि आप कार्तिक के पूरे महीने ही ये उपाय कर लीजिए। जब चार सोमवार करेंगे, दो प्रदोष करेंगे, शिवरात्रि करेंगे, तो पूरे महीने करने में क्या जा रहा है। एक बेलपत्र एक शमी पत्र का ही उपाय है, छोटा सा, कोई ज़्यादा बड़ा उपाय भी नहीं है। करना क्या होगा आपको इस उपाय में, एक शमी पत्र और एक बेलपत्र आपको समर्पित करना होगा भगवान शंकर के शिवलिंग पे। सबसे पहले बेलपत्र समर्पित करना है और उसके बाद में शमी पत्र समर्पित करना है। बेलपत्र आपको कहाँ समर्पित करना है ये जानते हैं आप, माता अशोक सुंदरी का स्थान होता है, इस स्थान पर आपको समर्पित करना है। माता अशोक सुंदरी के स्थान पर बेलपत्र समर्पित करोगे, जो बेलपत्र की डंडी है वो जो ये खाली स्थान है, इस स्थान पर होनी चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आप बेलपत्र समर्पित कर रहे हैं तो अभी तक तो गुरुजी बताते थे कि बीच वाला पत्ता इस स्थान पर हो, बीच वाला पत्ता इस माता अशोक सुंदरी के स्थान पर हो और डंडी इधर चरणों की तरफ हो जानी चाहिए। अब की बार आपको जो बीच वाला पत्ता है वो इस तरफ रखना है, दोनों पत्ते इस तरफ हो जाएंगे और वो जो डंडी का भाग है वो डंडी का भाग ये भगवान शंकर की तरफ हो जाएगा। तो इस तरफ डंडी हो जाएगी, इस तरफ बेलपत्र हो जाएगा और बीच वाली पत्ती हो जाएगी। एक बार आपको ये बेलपत्र समर्पित करके इसकी फ़ोटो भी हम आपको दिखा देंगे ताकि आप अच्छे से समझ जाए। उसके बाद में आपको एक शमी पत्र समर्पित करना है। अब जैसे आपने बेलपत्र समर्पित करा है वैसे ही शमी पत्र भी समर्पित करना है। शमी पत्र की डंडी जो ये पीछे कार्तिकेय जी है इनकी तरफ होनी चाहिए और पत्ता आगे सामने की तरफ। तो जो शमी पत्र होगा उसकी डंडी भी इधर ही होनी चाहिए और जो बेलपत्र होगा उसकी डंडी भी उस साइड ही होगी, मतलब दोनों की डंडियाँ एक ही दिशा में होनी चाहिए। जैसे बेलपत्र की डंडी दक्षिण दिशा में है तो शमी पत्र की डंडी भी दक्षिण दिशा में होनी चाहिए। इस प्रकार ये आप उपाय कीजिए, कार्तिक के पूरे महीने कीजिए, धन की कैसी भी कमी हो रही होगी आपको वह पूर्णतः समाप्त हो जाएगी। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर।